हेलो दोस्तों, मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं Avi Mak यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे MOST IMP सवाल-जवाब पार्ट-5। इससे पहले पार्ट-4 हमने अपलोड किए हुए, अगर देखना बाकी हो तो वो भी देख लीजिएगा। इस वीडियो में ऐसे क्वेश्चन आएंगे जैसे ब्रह्मांड के रिलेटेड, सूर्य के किस भाग को मानव द्वारा देखा जाता है, हेली पुच्छल तारा को किस वर्ष देखा जाने की संभावना है, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है, पार्थिव ग्रह कौन-कौन से हैं। तो ऐसे ही वीडियो में, इस वीडियो में ऐसे ही क्वेश्चन हम देखेंगे। तो आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले है, सौरमंडल के किस ग्रह को अपने अक्ष पर घूमने में सभी ग्रहों से कम समय लगता है? तो वो है बृहस्पति। बृहस्पति को सबसे कम समय लगता है। सूर्य के रासायनिक मिश्रण में हाइड्रोजन का प्रतिशत कितना है? तो 73% है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है सूर्य। आगे बढ़ते हैं। किस ग्रह का सूर्य के परितः परिभ्रमण काल अधिकतम है? तो वो है नेपच्यून का सबसे अधिक। पुच्छल तारे की पूंछ सदैव किस तरफ होती है? सूर्य से दूर विपरीत तरफ, जिस तरफ सूर्य है उससे दूर की तरफ में होती है। पार्थिव ग्रह कौन-कौन से हैं? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, ये चारों पार्थिव ग्रह है। सूर्य से सबसे दूर और निकट के ग्रह कौन-कौन है? तो सबसे दूर कौन सा है? क्रमशः देखें तो सबसे दूर है नेपच्यून और सबसे निकट है बुध। सबसे निकट अगर पूछा जाए तो बुध और सबसे दूर पूछा जाए तो नेपच्यून। आगे बढ़ते हैं। प्लूटो क्या है? प्लूटो एक बौना ग्रह है। इनको पहले ग्रह में गिनती होती थी, लेकिन बाद में इनको हटा दिया गया, अब ये बौना ग्रह है। किस ग्रह को सुबह का तारा कहते हैं? शुक्र ग्रह को सुबह का तारा कहते हैं। किस ग्रह को संध्या का तारा कहते हैं? तो संध्या का तारा जो है वो शुक्र को कहते हैं। सौरमंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो चमकीला ग्रह भी शुक्र ही है। तो तीनों चीजें याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। सबसे कम घनत्व वाला ग्रह कौन सा है? वो है शनि। दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपकी टेस्ट भी रखी हुई है। इसी वीडियो में से चार क्वेश्चन आपको वहां पे पूछे जाएंगे जिनके जवाब आपको देने होंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
अस्त होते हुए सूर्य के लाल वर्ण का होने का क्या कारण है? पृथ्वी के वायुमंडल में प्रकाश का प्रकीर्णन उसका कारण है। पृथ्वी से चंद्रमा का कितना प्रतिशत भाग दिखाई देता है? जो पृथ्वी से हम देखते हैं चंद्रमा को तो कितना प्रतिशत दिखता है? 57 परसेंटेज। बाकी का भाग जो है वो हमको नहीं दिखता है। नेक्स्ट, सूर्य से दूरी के क्रम में पृथ्वी का स्थान कौन सा है? तो तीसरा है। सबसे पहले नजदीक है बुध, उसके बाद शुक्र और उसके बाद पृथ्वी, तो तीसरा क्रम है, ये भी याद रखना है। किस ग्रह को नीला ग्रह कहते हैं? तो नीला ग्रह है वो पृथ्वी को कहते हैं। यूरेनस ग्रह की खोज किसने की? विलियम हर्शेल ने की थी। यूरेनस ग्रह की खोज किसने की? William Herschel. कौन से ग्रह पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हैं? देखो, दो ग्रह ऐसे हैं जो पूर्व से पश्चिम की ओर परिक्रमा करते हैं, बाकी सब जो है वो पश्चिम से पूर्व करते हैं, और वो दोनों है शुक्र और यूरेनस, दोनों उल्टे घूमते हैं पूर्व से पश्चिम की ओर। नेक्स्ट, गैनीमीड किस ग्रह का उपग्रह है? तो वो बृहस्पति का उपग्रह है गैनीमीड, याद रखिएगा। अंतरिक्ष में कुल कितने तारामंडल है? तो कुल 89 तारामंडल है अंतरिक्ष में। सूर्य का पृष्ठीय तापमान कितना आंका गया है? तो सूर्य का तापमान जो आंका गया है वो 6000 अंश सेल्सियस आंका गया है। किस ग्रह को सौंदर्य का देवता कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह को सौंदर्य का देवता कहा जाता है। तो याद रखिएगा, शाम का तारा, सुबह का तारा और सौंदर्य का देवता और सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र। नेक्स्ट, सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? तो जो सूर्य से सबसे दूर होगा वही सबसे ठंडा होगा, यानी नेपच्यून। नेक्स्ट, हेली पुच्छल तारा कितने वर्ष बाद नजर आता है? 76 वर्ष बाद ये नजर आता है। हेली पुच्छल तारा को किस वर्ष देखे जाने की संभावना है? 2062 में देखा जाएगा। ये 1986 में देखा गया था, अब 2020, सॉरी, 2062 में देखा जाएगा। हेली पुच्छल तारा अंतिम बार कब दिखाई दिया था? 1986 ईसा में।
ग्रहों के गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया? केपलर ने। किसने किया था? केपलर ने। कौन से ग्रह मंगल और यूरेनस के मध्य में स्थित है? तो वो ग्रह है बृहस्पति और शनि, जो मंगल और यूरेनस के बीच में है। सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में है? तो हमने आगे देखा हाइड्रोजन है। कौन सा है? हाइड्रोजन। हाइड्रोजन और हीलियम का बना हुआ है, उसमें हाइड्रोजन की मात्रा ज्यादा है। अपने परिक्रमा पथ पर पृथ्वी लगभग किस माध्य वेग से सूर्य के चक्कर लगाती है? 30 किलोमीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट, मंगल पर जीवन की उपस्थिति के लिए कौन सी एक अवस्था सबसे सुसंगत है? बर्फ घटकों और हिमशिषित जल की उपस्थिति वहां पर है, उससे हम कह सकते हैं कि वहां पर जीवन हो सकता है। नेक्स्ट, उल्का क्या है? बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव्य का अंश है, वो है उल्का। कई बार देखी जाती है। पृथ्वी की आयु निर्धारण में हम कौन सी विधि का प्रयोग करते हैं? Uranium dating. जैसे पृथ्वी पे कोई चीज़ पाई जाती है तो उसकी वो कितनी पुरानी है वो देखने के लिए हम कार्बन डेटिंग पद्धति का उपयोग करते हैं, जिसको कार्बन 14 भी बोला जाता है। तो ऐसे ही अगर पृथ्वी की आयु निर्धारित करनी हो तो यूरेनियम डेटिंग का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, सांध्य तारे का उदय क्या निरूपित करता है? पूर्व दिशा। सांध्य तारा हमेशा पूर्व दिशा में उदय होता है। सौर मंडल में कौन सा ग्रह अत्यधिक तीव्र है? तो वो है बुध, सबसे तीव्र। बुध ग्रह सूर्य की एक परिक्रमा कितने दिनों में पूरा करता है? 88 दिनों में ये परिक्रमा पूरी कर देता है। हमारी आकाशगंगा के केंद्र में स्थित अत्यधिक गुरुत्वाकर्षण का वह क्षेत्र जो अपने क्षेत्र में आने वाले प्रत्येक पदार्थ को अपनी ओर खींच लेता है, वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है कृष्ण विवर, यानी कि ब्लैक होल।
बृहस्पति ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो वो है गैनीमीड। क्या है? गैनीमीड। नेक्स्ट, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, यह सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया? कोपरनिकस ने यह प्रतिपादित किया था। शुक्र ग्रह के अन्वेषण करने के लिए भेजे गए सबसे पहले रोबोट अंतरिक्ष यान का क्या नाम है? तो उसका नाम है मैगलेन। क्या नाम है? मैगलेन। नेक्स्ट, किस ग्रह के सर्वाधिक उपग्रह है? तो सबसे ज्यादा है शनि के और दूसरे नंबर पे है बृहस्पति। पहले क्या था कि सबसे ज्यादा बृहस्पति के थे 79, उसके बाद हाल ही में 2019 में शनि के 20 ग्रह जो उपग्रह है वो शोधे गए, इसलिए शनि बृहस्पति से आगे निकल गया। तो शनि के है अभी टोटल 82 और बृहस्पति के है 79, तो सबसे अधिक किसके है? शनि के, याद रखिएगा। आगे, सूर्य के सबसे बाहरी सतह का क्या नाम है जो अभी सबसे प्रचलित है पूरे वर्ल्ड में? वो नाम है कोरोना। सूर्य के सबसे बाहरी सतह का नाम कोरोना है। नेक्स्ट, सूर्य के किस भाग को मानव द्वारा देखा जाता है? फोटोस्फीयर भाग को मानव द्वारा देखा जाता है। जो हम देखते हैं वो भाग को क्या बोलते हैं? फोटोस्फीयर। नेक्स्ट, पृथ्वी पर समुद्र तल से सबसे गहराई वाला स्थान कौन सा है? तो वो है मारियाना ट्रेंच, सबसे गहरा स्थान। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने के लिए कितना समय लेता है? 8 मिनट और 18 सेकंड का समय लेता है। नेक्स्ट, सौर मंडल में कौन से ग्रह का सबसे अधिक घनत्व है? सबसे अधिक घनत्व पृथ्वी का है। सूर्य क्या है? सूर्य एक तारा है, वो ग्रह या बोना ग्रह या उपग्रह नहीं है, वो एक तारा है। शुक्र को सूर्य की परिक्रमा करने में कितने दिन लगते हैं? 225 दिन लगते हैं। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं, जिससे मुझे पता चले कितने लोग अच्छी तरह से वीडियो देखते हैं और कितने लोगों को इनका आंसर आता है। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कर दीजिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब करना बाकी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियो है जो आपको तुरंत मिल पाए। और अगर इस वीडियो की आप PDF पाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरी TELEGRAM चैनल की लिंक है, प्लस WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है, तो वहाँ से आप ज्वाइन होकर इसकी PDF भी पा सकते हैं।
पहला क्वेश्चन है, किस ग्रह को सुबह का तारा कहते हैं? दूसरा, सूर्य का पृष्ठीय तापमान कितना आंका गया है? तीसरा, बृहस्पति ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? और चौथा, सूर्य के सबसे बाहरी सतह का क्या नाम है? चारों क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, तो अच्छी तरह से याद रख के इसके आंसर आप दीजिएगा। आशा रखता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.